आपके पास redmi note 13 है, 13 pro है, प्लस है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप वाईफाई कनेक्ट कैसे कर सकते हैं without password wifi QR code के थ्रू। तो यहाँ पे आप स्क्रॉल डाउन करके वाईफाई की सेटिंग ओपन कर लेंगे और इस टाइप से ऑप्शन आएगा। अब यहाँ पे कोई भी आपको नेटवर्क कनेक्ट करना है तो कोई ऐसा फ़ोन ले लेंगे जिसमें आपका ऑलरेडी वाईफाई कनेक्टेड है, ठीक है, किसी के भी, कोई से भी ब्रांड का। आई बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे wifi qr code का ऑप्शन है, क्लिक कर लेंगे, यहाँ पे आपका शो हो जाएगा। अब आपको अपने फ़ोन में स्कैनर ओपन करना है और ऐसे स्कैन कर लेंगे इसको। स्कैन कर लिया, देख सकते हैं वाईफाई आपका कनेक्ट हो चुका है सेम आपके वाईफाई से। अब आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपको शो करना है qr code. तो आपको कैसे शो करना है अपने फ़ोन में, इस पे क्लिक करेंगे जहाँ लिखा हुआ है ऐसे qr code show हो जाएगा। अब आप किसी और को शेयर करेंगे, वो बंदा यहाँ से स्कैनर खोल लेगा या फिर यहाँ पे नीचे ऐड नेटवर्क के बगल में स्कैनर का ऑप्शन आता है किसी किसी फ़ोन में, तो वहाँ से खोल सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे करके आप कनेक्ट कर लेंगे। इसी टाइप से आप यहाँ पे वाईफाई भी कनेक्ट, वो हॉटस्पॉट भी कनेक्ट कर सकते हैं विदाउट पासवर्ड। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।